वेलकम बैक दोस्तों, आई होप कि आप सभी खुश और स्वस्थ हैं। दोस्तों आज के वीडियो में हम एक नए Scholarship Portal की पूरी जानकारी देखेंगे, जिसके जरिए आप हर मंथ नए नए scholarship स्कीम में अप्लाई कर पाएंगे। ये पोर्टल स्कूल से कॉलेज तक हर सब्जेक्ट के स्टूडेंट के लिए स्कीम प्रोवाइड करता है। तो अपने हाथ में मोबाइल उठा लीजिए, क्योंकि आज हम scholarship को ढूंढना और अप्लाई करना इस पोर्टल से सीखने वाले हैं। तो आइए सीखना शुरू करते हैं। बात करते हैं Vidyasaarathi Scholarship Portal के बारे में। इस पोर्टल पर स्कूल से कॉलेज तक हर सब्जेक्ट के स्टूडेंट के लिए scholarship स्कीम है, जो कि टाटा, एस्ट्रॉल, सैंडलर, ACC जैसी कंपनी के द्वारा दी जा रही हैं। तो पहले हम इसके पोर्टल पर जाकर अकाउंट और प्रोफाइल बनाकर scholarship में अप्लाई करते हैं और फिर एलिजिबिलिटी scholarship अमाउंट के बारे में जानेंगे। आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी इस पोर्टल की, या गूगल पर Vidyasaarathi टाइप करके सर्च करना होगा। इस लिंक पर सिलेक्ट करने से आप इस पोर्टल पर आ गए। अब इस डिस्क्लेमर में लिखा है कि ये प्लेटफॉर्म NSDL से जुड़ा है और कोई फीस चार्ज नहीं करता एप्लीकेशंस के लिए या एप्लीकेंट के लिए। आप जानते ही हैं कि NSDL एक गवर्नमेंट ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है। तो इसे पढ़कर आप नीचे कंटिन्यू कर देंगे। यहां से आप एप्टीट्यूड टेस्ट, पर्सनालिटी टेस्ट दे सकते हैं। यहां पर आपको अप्लाई करने की तीन स्टेप्स बताई गई हैं। पहले आपको अकाउंट बनाना है, फिर प्रोफाइल डालना है और आखिरी में scholarship सर्च करके सूटेबल scholarship में अप्लाई करना है जो आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया से रिलेटेड हो। यहाँ नीचे इस पोर्टल के साथ जुड़े हुए ऑर्गेनाइजेशन भी मेंशन है। अब scholarship में अप्लाई के लिए अकाउंट बनाना होगा, तो आइए सबसे ऊपर जाकर इन तीन लाइन को सिलेक्ट कर दिया है। अब साइन अप को पिक कीजिए। तो अब यहाँ नीचे आपको आपका नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी डालकर एक पासवर्ड को रखना है और उसी पासवर्ड को दोबारा टाइप करना है और इस कैप्चा को डालकर आई एग्री को पिक करना है और सबमिट कर देना है। अब आपसे पूछा जाएगा कि क्या आप अपने दिए मोबाइल पर ओटीपी सेंड करना चाहते हैं, तो जनरेट ओटीपी कर दीजिए। इससे आपके दिए हुए मोबाइल नंबर पर ओटीपी आ गया होगा। अब यहां पर टाइप कर दीजिए उस ओटीपी को, वेरीफाई कर दीजिए। मोबाइल वेरीफाई हो गया आपका।
अब आप अपने ईमेल पर जाइए जहां पर एक्टिवेशन मेल आया होगा। आप स्पैम में भी चेक कीजिए क्योंकि वहां पर भी यह ईमेल आ सकता है। अब आप इस ईमेल पर आई लिंक को पिक करके एक्टिवेट कीजिए और अपना ईमेल पासवर्ड डालकर, कैप्चा डालकर लॉगिन कीजिए। आपका अकाउंट बन गया है। अब आप इन तीन लाइन पर सिलेक्ट कर देंगे तो आपको प्रोफाइल पर पिक करना है, आपको प्रोफाइल बनाना है। यहाँ आपको अपनी profile, academic detail, bank detail डालकर प्रोफाइल को बना लेना है। आपको यहाँ पर date of birth, category, gender, income proof document, ID proof, address proof, bank details, tuition fee documents जैसी जरूरी डिटेल्स देकर के अपनी प्रोफाइल को बना लेना है। इसके बाद आप लॉग आउट कर देंगे इस वेबसाइट से और फिर से गूगल से सर्च कीजिए इस वेबसाइट को और मेन पेज पर जाकर के ब्राउज अवेलेबल स्कीम पर पिक कीजिए, फ्रंट पेज पर ही है। तो ये रही सारी स्कीम जिनमें आप अप्लाई कर सकते हैं 28 फरवरी तक। नेक्स्ट मंथ फिर नई scholarship यहां पर अपडेट हो जाएंगी। अब एलिजिबिलिटी की बात की जाए तो अलग-अलग स्कीम में Percentage अलग मांगा जाता है, पर ओवरऑल देखें तो 50% 12th या Diploma या यूजी में होना चाहिए एंड 35% 10th में होना चाहिए। फैमिली की ईयरली इनकम 3 लाख या उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, तो आप इन scholarships का लाभ उठा पाएंगे, अप्लाई कर पाएंगे। Scholarship की रेंज रुपीज़ 5000 से 30,000 रुपीज़ तक हो सकती हैं ईयरली। तो ये कंप्लीट इंफॉर्मेशन इस पोर्टल से रिलेटेड थी, पर आपको कोई और जानकारी चाहिए तो आप कमेंट कीजिए। इसके अलावा और भी प्लेटफॉर्म हैं जहां से आप स्कीम फाइंड कर सकते हैं, उनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी और डिटेल वीडियो आपको चैनल पर मिल जाएगा। तो आपको वीडियो पसंद आया है तो अपनों के साथ शेयर करते हुए लाइक ज़रूर कीजिएगा और नए हैं चैनल पर तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों। Thanks for watching.